हालो एवरिवन मैं मिस्स आभाठाकूर प्रॉम मन्धन यदि आपका बच्चा स्प्रीश डिले है और सही टाइम पे सही वक्त पर वो बच्चे को भाष्या नहीं आ रही है तो फिर आप कुछ exercise करवा सकते हैं बच्चे को और उसकी language को आगे बढ़ा सकते हैं मैं आपको कुछ exercise बता रही हूं और उसके साथ कुछ sound बता रही हूं और फिर आप भाष्या देना चालू करें पहले बच्ची को आप रैस्पिरेक्शन एक्सेस कराएं, नाक से सांस लें, मुझ से छोडने का बोलें, इस प्रकास से करवाएं, फिर उसके बाद आप बच्ची को टंग की एक्सेस, लिप्स की एक्सेस, हा, हा, फिर सांस शरू करें, आ, इ, फू, स, श, म, और फिर उसके बाद आप बच्चे को बड़ सिखाना शुरू करें, छोटे-छोटे, जैसे आ, म, ए, पल, केला, अंगूर, इस प्रकास से, आप एक एक गोल लेते जाएं, कि मुझे एक, वीक के अंदर, टू फ्रूट सिखाना है, और, एक मन के अंदर, फोर फ्रूट सिखाना है, इस प्रकास से, फैमिली मेंबर्स के नाम, जो आपके काफी क्लोज है, बच्चे के, पापा, ममी, दादा, दादी, जिस लाइक, और, फूट के नाम, एनिमल्स के नाम, वेजीटेबल्स के नाम, वेहिकल्स के नाम, आप इस से शुड़ुवात करें, और, आस पास, जो वीजीज हैं, आप, कम से कम, दो मिनीट का वेट करें, बच्चों का, बोलने का, बच्चों के, मांगे तो आप बोलो कि भूल के ही दें जैसे आपने आम बोलाए तो पहले बच्चों को बोलो कि आम यदि बच्चा आ भी बोलता है तो आप उसको रियंफोर्स्मेंट दें आप शाबाशी दें उसको बच्चे को लगेगा शायद मैंने अच्छा काम किया है और इस प्रकार आप बच्चा कुछ दो कुछ बोलने की ज़रूर कोशिश करेगा आप इस परिश दिले बच्चे को इस प्रकार से शुरुआत कर सकते हैं थैंक यू यदि मेरा आपको चैनल पसंद आ रहा है तो आज आप प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दें मैं हमेशा आपके हल्पक लेते यारू थैंक यू